हाय एवरीवन तो इस वीडियो में हम बनाएँगे दूधी वड़ा। ये बिल्कुल न्यू सी रेसिपी है तो चलो शुरू करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के सबसे पहले एक कटोरी हम बेसन लेंगे और उसमें हल्दी, स्वाद अनुसार नमक, मिर्ची पाउडर, मिक्स मसाले, ये सारे डाल के अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। जब सारे बेसन अच्छे से मिक्स हो जाएँ ऐसे तो जिस कटोरी से हमने एक कटोरी बेसन लिया था ना, उसी कटोरी से हम दो कटोरी पानी ले लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद इसको अब हम साइड में रख देंगे। ये वाला बैटर होना चाहिए और दूधी तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ही तो इसको लेंगे, अच्छे से काटेंगे, उसके बाद कद्दूकस कर लेंगे ऐसे। उसके बाद इसमें क्या एक्स्ट्रा वाटर ना निकाल लेंगे ऐसे हाथ से। और उसके बाद इसको साइड में रख देंगे। उसके बाद मिर्ची, लहसुन, अदरक, इन सब का ना हम कद्दूकस करके पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं, दरदरा सा। उसके बाद फिर एक पैन रखेंगे, उसमें दो चम्मच जितना तेल, सरसों, हींग, इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद फिर इसमें कद्दूकस किया हुआ जो मिर्ची, लहसुन, अदरक था ना, वो डाल देंगे। उसके बाद इसमें दूधी डाल देंगे, इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। दूधी जब तक हो रहा है तब तक एक हम छोटा सा काम कर लेंगे। एक प्लेट लेंगे स्टील का, उसमें दो चम्मच हम तेल डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद बेसन का जो हमारा बैटर था ना, वो दूधी में डाल देंगे और 10 मिनट तक इसको लगातार हम चलाते रहेंगे ऐसे। जब ये थोड़े थिक दिखने लगे, 10 मिनट बाद ये ऐसे थोड़े थिक दिखने लगेंगे तो इसको अब दो मिनट तक और हम बस मिक्स करेंगे। उसके बाद गैस को करेंगे ऑफ। उसके बाद बस इसको अब हम प्लेट में निकाल लेंगे। जो हमने तेल लगाया था ना, उस प्लेट में निकाल देंगे और इसको ना 10 मिनट तक हम छोड़ देंगे, पंखे के नीचे रख के 10 मिनट तक इसको छोड़ देंगे हम। 10 मिनट बाद देखो हाथ पे बिल्कुल नहीं लग रहा है, ऐसे होना चाहिए तभी फ्राई करना आप। उसके बाद इसको अपने शेप में आप जैसा स्टाइल चाहो उसको कट कर सकते हो। देखो कितने क्यूट लग रहा है ना। अब बस अब इसको फ्राई करेंगे रेड वाले। और आप चाहो ना तो इसको ऐसे स्टोर करके वन वीक तक रख सकते हो फ्रिज में। अब बस इसको अब हम रेड करेंगे दोनों साइड से। बस जब ये ऐसे रेड हो जाएं तो अब हम इसे निकालेंगे। बस ये खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.